प्लेटफॉर्म पर मैं Lalit Rathi आपका स्वागत करता हूं, जहां पर हम एक subject fundamental of electronics engineering जिसका कोड है BEC-101, ये हम यहां पर पढ़ रहे हैं। ठीक है, तो इस सब्जेक्ट में जो यूनिट फिफ्थ है वो है आपकी Communication से रिलेटेड। ठीक है, यूनिट फिफ्थ। तो जो बच्चे Communication Engineering एक सब्जेक्ट पढ़ते हैं तो वो भी यहाँ से लाभ उठा सकते हैं। साथ ही आज जो हम टॉपिक यहाँ पर पढ़ेंगे वो है आपका Satellite Communication. ठीक है, तो आपके क्वेश्चन पेपर में Satellite Communication से किस टाइप के क्वेश्चंस बन सकते हैं उसी को ध्यान में रखते हुए हम यहाँ पर टॉपिक कवर अप करेंगे वन बाय वन। तो सबसे पहले Satellite Communication क्या होती है वो हम जानेंगे, Satellite Communication कैसे वर्क करती है वो हम यहाँ पर देखेंगे, फिर उसका ब्लॉक डायग्राम देखेंगे, फिर types ऑफ सैटेलाइट्स Communication क्या होते हैं, advantages और एप्लीकेशन पर हमें यहाँ पर आज फोकस करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना लेक्चर। और हाँ, मैं एक बात और बता देता हूँ, मैं लेक्चर में भूल जाता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, टेलीग्राम लिंक है, आप उस लिंक को ज़रूर कनेक्ट करके उस चैनल को ज़रूर ज्वाइन कर लें। वहाँ पर आपको समय-समय पर इंफॉर्मेशंस और समय-समय पर जो पीडीएफ हम सेंड करते हैं वो आपको वहाँ पर प्रोवाइड होती रहेंगी। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना टॉपिक आज का, Satellite Communication. जैसा आप यहाँ पर देख रहे हैं, a satellite is a smaller object that revolves around a large object in space. यानी कि स्पेस में आपका सैटेलाइट एक छोटा सा ऑब्जेक्ट है जो किसी भी लार्ज ऑब्जेक्ट के अराउंड चक्कर लगाता है। जैसे इसके लिए नेचुरली एक एग्जांपल आप जानते भी हैं, जो मून है वो एक नेचुरल सैटेलाइट है अर्थ के लिए। ठीक है, क्योंकि आपका जो मून है, आपका जो चंद, चंदा मामा है वो अर्थ के चारों ओर चक्कर लगाते हैं, तो अर्थ के लिए मून क्या हो गया, एक सैटेलाइट हो गया है। ठीक है, ऐसे आप दूसरा बोल सकते हैं कि जैसे अर्थ है वो किसके अराउंड चक, चक्कर लगाती है, सन के, तो अर्थ जो है वो सन के लिए सैटेलाइट हो गई है, है ना। तो इस तरीके से ये नेचुरल एग्जाम्पल है सैटेलाइट को समझने का। आगे देखते हैं, if the communication takes place between any two earth stations through a satellite then it is called a satellite communication. आप यहाँ पर Communication पढ़ रहे हैं और Communication का मतलब क्या है, एक स्थान से दूसरे स्थान के यूजर के बीच में कनेक्शन जोड़ना, है ना, अपनी इंफॉर्मेशन का आदान प्रदान करना। तो अगर कोई दो अर्थ स्टेशन है, ठीक है, कोई दो अर्थ स्टेशंस हैं और वो आपस में कम्युनिकेट कर रहे हैं, किसके थ्रू, यानी कि चैनल क्या है, सैटेलाइट है, मीडियम क्या है, सैटेलाइट, तो that's called the satellite communication.
In this communication electromagnetic waves are used as carrier signal. मैंने आपको बताया हुआ है कि लॉन्ग डिस्टेंस Communication को कंप्लीट करने के लिए आपको हाई फ्रिक्वेंसी सिग्नल की ज़रूरत होती है, यानी कि कैरियर सिग्नल की ज़रूरत होती है जो आपकी इंफॉर्मेशन को कैरी करके ले जाए लॉन्ग डिस्टेंस तक। These signals carry the information such as voice को कैरी कर सकता है, ऑडियो को भी कैरी कर सकता है, वीडियो को कैरी कर सकता है और any other data between ground and space और वाइस वर्सा। मतलब कि पहले तो आपका ग्राउंड से स्पेस में जाएगा इंफॉर्मेशन, उसको कैरी करके ले जाएगा कैरी सिग्नल, सॉरी कैरियर सिग्नल, और फिर उस स्पेस से जिस ग्राउंड स्टेशन दूसरे यूजर पर आपको कम्युनिकेट करना है वहां तक पहुंचाएगा वही कैरियर सिग्नल। ठीक है, सेम एज इट इज। जब कंफर्मेशन की बात आएगी तो सेम इस वाले रिसीवर से वो लेके जाएगा स्पेस, और स्पेस फिर लेकर आएगा जिस रिसीवर ने डेटा को ट्रांसमिट किया था। तो ये आपका Satellite Communication का इंट्रोडक्शन हो गया, Satellite Communication क्या है। ठीक है, चलिए आगे नेक्स्ट स्लाइड पर देखते हैं क्या है। तो सैटेलाइट कैसे काम करती है वो अब यहाँ पर हम देखेंगे। जैसे लिखा हुआ भी है, हाउ ए सैटेलाइट वर्क्स। तो जैसा मैंने बताया, a satellite is a body that moves around another body in a mathematically predictable path called an orbit. भाई ऐसा तो है नहीं है कि अर्थ जो सन के अराउंड मूव करती है, सन के चारों ओर घूमती है, वो ऐसे ही घूम रही है, उसका एक पाथ है, उस पाथ के को ही फॉलो करती हुई वो उसके चारों ओर चक्कर लगाती है। तो वैसे ही सैटेलाइट अगर किसी बॉडी के अराउंड रोटेट कर रही है तो वो भी एक पाथ को फॉलो करेगी और वो कहलाएगा उस सैटेलाइट का ऑर्बिट। ठीक है, a communication satellite is nothing but a microwave repeaters station in space that is helpful in telecommunication, radio and television along with internet applications. ठीक है, यानी कि जो भी आपकी सैटेलाइट हैं वो एक तरीके से क्या है, माइक्रोवेव रिपीटर्स का काम करेंगी, माइक्रोवेव पर काम करेंगी और रिपीटर्स का काम करेंगी, यानी कि रिपीटर्स की तरह वर्क करेंगी स्टेशंस स्पेस में, जो हेल्पफुल होता है टेलीकम्युनिकेशन, रेडियो और टेलीविजन अलोंग इंटरनेट एप्लीकेशन और इंटरनेट एप्लीकेशंस के साथ साथ।
ठीक है, तो यानी कि जो सैटेलाइट्स बहुत सारी स्पेस में लगी हुई हैं वो एक तरीके से रिपीटर्स का काम कर रही हैं स्पेस में। अब रिपीटर क्या है? A repeater is a circuit which increase the strength of the signal it receive and retransmit it. जैसे आप देख रहे होंगे, आपने देखा होगा कि अगर आपको किसी मकान को बनाने के लिए ईंटें एक वो ग्राउंड फ्लोर से और थर्ड फ्लोर तक पहुंचानी है तो आप क्या कर सकते हैं, पहले आप ग्राउंड फ्लोर से फर्स्ट फ्लोर पर जाएंगे, फिर फर्स्ट फ्लोर से सेकंड फ्लोर पे जाएंगे, सेकंड फ्लोर से थर्ड फ्लोर पे जाएंगे, है ना। और माना यहाँ पर फर्स्ट ग्राउंड फ्लोर से फर्स्ट फ्लोर पर एक पर्सन लेके गया, फिर नेक्स्ट पर्सन फर्स्ट फ्लोर से सेकंड फ्लोर पर लेकर गया, और फिर नेक्स्ट पर्सन सेकंड फ्लोर से थर्ड फ्लोर पर लेकर गया। तो ये जो पर्सन्स बीच बीच में अलग अलग चेंज हो रहे हैं, ये रिपीटर की तरह काम कर रहे हैं। ठीक है, क्लियर हुआ? तो ऐसे ही आपकी सैटेलाइट्स स्पेस में जो घूम रही हैं वो एक तरीके से रिपीटर का काम कर रही हैं, जो एक कनेक्शन प्रोवाइड कराएगा, जो स्ट्रेंथ प्रोवाइड कराएगा सिग्नल को रिसीव करने में और रीट्रांसमिट करने। ठीक है, but here this repeater work as a transponder which change the frequency band of transmitted signal from the received one. यहाँ पर जो ये रिपीटर्स हैं ये एज ए ट्रांसपोंडर काम कर रहे हैं, जो फ्रीक्वेंसी बैंड को चेंज कर देते हैं ट्रांसमिटेड सिग्नल के लिए और रिसीव्ड सिग्नल के लिए। अब ये क्या है इस लाइन का मतलब, वो अभी आगे देखेंगे। मतलब जब आप अर्थ स्टेशन से स्पेस सिग्नल ट्रांसमिट कर रहे हैं तो कुछ फ्रीक्वेंसी बैंड होगा, फिर जब स्पेस से अर्थ स्टेशन पर जा रहा है तो अलग उसको नाम देते हैं। जब अर्थ से स्पेस जाता है इसको बोलते हैं अपलिंक, ठीक है, और जब स्पेस से नीचे आता है यानी कि अर्थ स्टेशन पर, उसको बोलते हैं डाउन लिंक। ठीक है, अर्थ अपलिंक डाउनलिंक क्या है वो अभी हम आगे देखेंगे जब हम सैटेलाइट को दिखाएंगे आपको कि कैसे आपका सेटअप होता है। चलिए, तो सैटेलाइट कैसे काम करता है ये आपको यहाँ पर समझ में आ गया। एक ऑर्बिट, एक पाथ को फॉलो करके चलेगा जिसको ऑर्बिट बोलते हैं। माइक्रोवेव रिपीटर की तरह काम करता है। रिपीटर का काम यहाँ पर ट्रांसपोंडर की तरह काम कर रहा है और वो उसका मतलब है फ्रीक्वेंसी बैंड को चेंज करना ट्रांसमिटेड सिग्नल के लिए और रिसीवर सिग्नल के लिए। आगे की स्लाइड में देखते हैं block diagram of satellite communication. कुछ नहीं है, जैसा हमने सिंपल ब्लॉक डायग्राम Communication का पढ़ा था वही है। अब इसके ब्लॉक्स में क्या क्या है, सबसे पहले सोर्स एनकोडर है, यानी कि जो भी सोर्स है, जो भी मैसेज सिग्नल आपको भेजना है उसको पहले हमें एनकोड करना होगा, मतलब जिससे कि आपका आगे का सिस्टम सुटेबल करे, उसको अंडरस्टैंड कर पाए। फिर जिस चैनल के थ्रू आप भेज रहे हैं उस चैनल के लिए भी आपको एनकोड करना होगा, तो यहाँ पर चैनल एनकोडर लगा हुआ है।
क्लियर है? ऐसा नहीं है कि आपके मोबाइल चाइनीज लैंग्वेज सपोर्ट नहीं करता और आपने मैसेज भेज दिया चाइनीज में, तो आपका जो मोबाइल है जिस पर रिसीव्ड हुआ सिग्नल वो आपको समझ ही नहीं आएगा कि आप किसी ने क्या भेजा है। तो उसी के लिए हम एनकोडिंग करते हैं यहाँ पर। आगे मॉड्यूलेशन, ये मैंने आपको बताया ही है, जो भी आपका मैसेज सिग्नल है उसको हम कैरियर सिग्नल के साथ मर्ज करेंगे, देन हम ट्रांसमिट करेंगे, क्योंकि आपको लॉन्ग डिस्टेंस Communication यहाँ पर इस्टेब्लिश करना है। ठीक है, आगे लगी हुई है सैटेलाइट, जो ट्रांसमीटर सेक्शन और रिसीवर सेक्शन के बीच में लिंक प्रोवाइड कराने का काम करता है। फिर जो प्रोसेस इधर हुआ है उसका जस्ट उल्टा प्रोसेस आपका इधर हो जाएगा, यानी कि यहाँ पर मॉड्यूलेशन हुआ है, यहाँ पर डीमॉड्यूलेशन होगा। ठीक है, मतलब कैरियर सिग्नल को मैसेज सिग्नल से अलग कर दिया जाएगा, हटा दिया जाएगा। अब आपके पास मैसेज सिग्नल जिस फॉर्म में आया है उसको आप डिकोड करेंगे, यानी कि चैनल के लिए जिस फॉर्म में आपने उसको कोडिंग की थी उससे आप डिकोड करेंगे, उसको हटाएंगे। फिर आगे जाएगा सोर्स डिकोडर, जो मैसेज आपका था उसको आपने सोर्स के अकॉर्डिंग या फिर जो भी आप डिवाइस वहां पर यूज कर रहे हैं उसके अकॉर्डिंग आपने उसको एनकोड किया था, फिर आप उसको उस एनकोडिंग को हटाएंगे, दैट्स कॉल्ड द डिकोड। और फाइनली आपको यहाँ पर ओरिजिनल मैसेज आपका रिसीव हो जाएगा। बस यहाँ पर चेंज क्या है, जो आपका चैनल है वो सैटेलाइट चैनल वन यूज किया है, इसीलिए हम इसको नाम देंगे Satellite Communication. क्लियर है? चलिए, तो ये ब्लॉक डायग्राम हो जाता है। आगे आते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। नेक्स्ट स्लाइड में है आपका जो मैं आपको पीछे बताना चाह रहा था। देखिए यहाँ पर the frequency with which the signal is sent into the space is called the uplink frequency, यानी कि जिस फ्रीक्वेंसी से आप यहाँ पर देख रहे होंगे आपने सिग्नल अर्थ स्टेशन से स्पेस में भेजा, ये आपका अर्थ स्टेशन है, माना कि ट्रांसमीटर है, आपने यहाँ से सिग्नल को ट्रांसमिट किया और ये सैटेलाइट तक पहुंच रहा है, दैट्स कॉल्ड द अपलिंक. और इस अपलिंक में जो फ्रीक्वेंसी यूज हो रही है that's called the uplink frequency. आगे similarly the frequency with which the signal is sent by the transponder is called as downlink frequency. अब जब यही सिग्नल सैटेलाइट के थ्रू आप रीट्रांसमिट करेंगे दूसरे अर्थ स्टेशन पर, यानी कि रिसीवर सेक्शन पर, तो ये कहलाएगा आपका डाउनलिंक। और इसी डाउनलिंक पे जो फ्रीक्वेंसी है वो कहलाएगी आपकी डाउनलिंक फ्रीक्वेंसी। क्लियर हुआ? तो अपलिंक जब आप अर्थ स्टेशन से सैटेलाइट पर सिग्नल भेज रहे हैं और उस अपलिंक पर जो फ्रीक्वेंसी यूज हो रही है that's called the uplink frequency. जब इस मैसेज को आप सैटेलाइट से अर्थ स्टेशन पर भेज रहे हैं वो आप यूज कर रहे हैं डाउनलिंक, और इस पर जो फ्रीक्वेंसी यूज हो रही है that's called the downlink frequency. Clear हुआ? तो ये अपलिंक और डाउनलिंक का कॉन्सेप्ट भी आपको समझ में आया। ठीक, अब types ऑफ सैटेलाइट देख लेते हैं, किस टाइप की सैटेलाइट्स होती हैं। तो दो टाइप की सैटेलाइट्स होती हैं, वन वे Satellite Communication और टू वे Satellite Communication. कहने का मतलब ये है कि वन वे सैटेलाइट में वो है कि एक अर्थ स्टेशन से आपने सिग्नल को भेजा और सैटेलाइट ने उसको लिया और फिर दूसरे अर्थ स्टेशन पर वो सिग्नल पहुंच गया, ये दूसरे स्टेशन पर आ गया। This is called the one way, मतलब एक ही वे पर काम चल रहा है। जबकि टू वे में क्या होगा, पहला अर्थ स्टेशन सिग्नल भेज भी रहा है और पहला ही सिग्नल, सिग्नल जो है वो रिसीव भी कर रहा है। मीन्स जब भेज रहा है उसके लिए अपलिंक फर्स्ट है, यही सिग्नल जब सैटेलाइट अर्थ स्टेशन पर भेजेगी तो वो डाउनलिंक यूज करेगी और वो भी डाउनलिंक फर्स्ट होगा। सेम एज इट इज, जब इस वाले अर्थ स्टेशन ने सैटेलाइट पर अब सिग्नल भेजा तो वो जो लिंक यूज करेगा that's called the uplink. मान लिया हमने इसको अपलिंक टू दे दिया, तो जब ये सिग्नल रीट्रांसमिट होगा सैटेलाइट से अर्थ स्टेशन पर, ये फर्स्ट अर्थ स्टेशन जो है, तो इसको हम बोलेंगे डाउनलिंक टू। तो अगर आपकी टू वे में Communication हो रही है सैटेलाइट के थ्रू तो टू वे Satellite Communication कहलाएगा। अगर वन वे है तो that's called one way Satellite Communication. Clear? तो अगर वो पूछता है कि types ऑफ Satellite Communication क्या है तो आप बताएंगे one way Satellite Communication, two way Satellite Communication. ये डायग्राम बना देंगे प्यारे से और इनफ हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे आते हैं नेक्स्ट स्लाइड पर। नेक्स्ट स्लाइड क्या कहती है हमारी, अब हम देखेंगे कि advantages क्या हैं Satellite Communication की। ठीक है, तो जैसे कि आप देख रहे हैं, फर्स्ट है फ्लेक्सिबिलिटी। जैसे मैंने Wireless Communication में भी आपको बताया था कि फ्लेक्सिबिलिटी बहुत है Satellite Communication में। Next, distances are easily covered, यानी कि लॉन्ग से लॉन्ग डिस्टेंस को आप इजीली कवर कर लेते हैं। ठीक है, नेक्स्ट ब्रॉडकास्टिंग पॉसिबिलिटी। भाई ब्रॉडकास्ट जो आजकल हो रहा है वो सैटेलाइट की हेल्प से ही हो रहा है। ठीक, और last, each and every corner of earth is covered, यानी कि अर्थ का हर एक कोना आप सैटेलाइट के माध्यम से कवर कर सकते हैं। ठीक है, जैसे आप सबसे अच्छा एग्जाम्पल है नेविगेशन।
ठीक है, या फिर आप बोलें जो आप अपने फ़ोन में यूज़ करते हैं मैप, यानी कि मैप से नेविगेट कर सकते हैं आप किसी भी पर्सन को कहीं पर भी, या अपनी लोकेशन आप कहीं पर भी नेविगेट कर सकते हैं कि कहाँ पर आपको जाना है अर्थ के किसी भी कोने पर। ठीक, तो ये सब पॉसिबल है Satellite Communication से। तो ये advantages हो गई Satellite Communication की। और लास्ट स्लाइड पर अपनी चलते हैं हम, applications of satellite communication. Applications क्या हैं? तो सबसे पहला तो रेडियो ब्रॉडकास्टिंग ही हो जाएगा आपका एप्लीकेशन। ठीक है, ओके, एक मिनट, थोड़ा सिस्टम हैंग हो गया है। ये देखिए लाइन जा रही है, लॉन्ग डिस्टेंस Communication हो रहा है, वेरी गुड। हमने भी बहुत लॉन्ग डिस्टेंस Communication कर लिया है, चलता ही जा रहा है, रुक नहीं रहा है। आप होल्ड रखेंगे थोड़ा। चलिए, हमारा लॉन्ग डिस्टेंस Communication यहाँ पर आके रुका है थोड़ा सा। तो पहला जो एडवांटेज है वो है रेडियो ब्रॉडकास्टिंग, सॉरी एप्लीकेशन। दूसरा एप्लीकेशन है in TV broadcasting such as, जो आप डिश देखते हैं वो भी आप सैटेलाइट की हेल्प से ही देख पाते हैं। नेक्स्ट इन इंटरनेट एप्लीकेशन, जैसे सच एज इंटरनेट आप यूज़ करते हैं, डेटा ट्रांसफ़र करते हैं उसमें, या जीपीएस, जैसे मैंने अभी एक एग्जांपल आपको पीछे देके बताया, तो ये भी एक एप्लीकेशन है Satellite Communication का। इंटरनेट आप यूज़ करते हैं, है ना, तो ये एग्जाम्पल आपके किसके हो जाएंगे, Satellite Communication के हो जाएंगे। फॉर वॉइस Communication, जो आप फ़ोन पे बात कर रहे हैं, ठीक है। और लास्ट में आ जाता है मिलिट्री एप्लीकेशंस एंड नेविगेशंस, ठीक है, जैसे मैंने एग्जाम्पल दिया आपका मैप का, आप नेविगेट करना चाहते हैं मिलिट्री में, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। जैसे आप, अ, अ, फ़ोन्स का भी यूज़ करते हैं, सैटेलाइट फ़ोन्स आते हैं, उनसे आप वॉइस Communication करते हैं, वो आप मिलिट्री में यूज़ करते हैं। उनकी डिस्टेंस कम होती है, बट आप वॉइस Communication जो वहाँ पर हो रहा है वो सैटेलाइट के माध्यम से हो, ठीक है। तो सैटेलाइट से आपके किस टाइप के क्वेश्चन बन सकते हैं वो हमने सारे स्लाइड बाय स्लाइड कवर कर लिए हैं। सैटेलाइट क्या होता है, पहला क्वेश्चन ये पूछ सकता है। कैसे काम करता है, दूसरी स्लाइड में हमने ये बताया। ब्लॉक डायग्राम क्या होता है, तीसरी स्लाइड में हमने ये बताया। types ऑफ सैटेलाइट क्या है वो मैंने आपको बताया नेक्स्ट स्लाइड में। फिर हमने उसकी advantages देखी एंड then हमने एप्लीकेशन देखी, ठीक है। सैटेलाइट वाले पोर्शन से यहाँ से कोई भी क्वेश्चन आपका बाहर नहीं जाएगा, ठीक है। तो सेशन कैसा आपको लगा उसके लिए आप सेशन को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें चैनल को, ठीक है। और कैसा लगा वो आप हमें कमेंट के माध्यम से बताएंगे। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है, आप ये ज़रूर किया करें। अगर नहीं समझ में आया तब भी और समझ में आया तब भी, क्लियर है? तो सेशन से जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। देखते रहिए आप तब तक engineering gateway classes. Thank you so much.